हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Rising Champs में। माई सेल्फ कृष्णा एंड मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ percentage का टाइप नंबर सिक्स, जो कि क्वेश्चन बेस्ड ऑन होने वाला है मिक्सचर के ऊपर। ये एक्चुअली जो कॉन्सेप्ट है ये ऑलरेडी हम लोगों ने एलिगेशन, मिक्सचर एंड एलिगेशन में हम लोगों ने देखा है, बट यही जो टर्म है ये percentage के टॉपिक में किस तरीके से यूज होता है आज के वीडियो लेक्चर में हम लोग ये देखने वाले हैं। बट लेक्चर स्टार्ट करने के पहले अगर आपको लेक्चर के रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो या किसी भी चीज़ की इंक्वायरी करनी हो तो फिर आप नीचे दिए गए नंबर पे आप हमें मैसेज कर सकते हैं या कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर हम लोग की जो ऑनलाइन बैचेस है उसको आप अगर चाहिए तो ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे प्रॉपर हर चीज़ की जो है प्रिपरेशन करवाई जाती है। सो आइए आज का टॉपिक जो हम लोग स्टार्ट करते हैं। percentage जो है आप जनरली जानते हो कि करके percentage क्या होता है, और जब मैं मिक्सचर की बात करूँ तो वही बात होता है कि दो चीज़ों का अगर मैंने मिक्सचर जो है वो percentage के फॉर्म में आपको ऑलरेडी मेंशन किया है कि फोर्टी परसेंटेज ए है तो रिमेनिंग जो रहेगा सिक्सटी परसेंटेज बी रहेगा। तो इसमें मैं कितना मिक्सचर निकालूं या कितना मिक्सचर बढ़ाऊं सो that इसका जो percentage है वो समथिंग चेंज हो जाए। मान लो फिफ्टी परसेंट ए फिफ्टी परसेंट बी, तो दोनों का जो percentage है वो दोनों सेम हो जाए। तो आइए हम लोग क्वेश्चन के इसमें समझने की कोशिश करते हैं कि इसके क्वेश्चन किस तरीके के होते हैं। सो क्वेश्चन में सबसे पहले गिवन क्या है, एक मिक्सचर है जो कि 15 लीटर का है और 40 परसेंटेज जो है वो आपका शुगर कंटेन करता है। तो समझ लीजिए कि ये शुगर है, ये वाटर है, जिसमें 15 लीटर में अगर मैं 40 परसेंट निकाल लूँ, 40 परसेंटेज ऑफ 15 कितना होता है, आई थिंक बहुत डिफिकल्ट नहीं है, 6 हो जाता है, तो बचेगा कितना, 9 आपका। अगर मैं इसमें 3 लीटर ऐड कर दूं वाटर को, 3 लीटर ऐड कर दूं वाटर को, मतलब ये आपका ओरिजिनल, ओरिजिनल इतना है और करंट में मैं बोल रहा हूँ कि 3 लीटर मैंने यहाँ पे वाटर एक्स्ट्रा ऐड कर दिया, यानी कि ये 12 बन जाएगा। सो क्या पूछ रहा है कि what is the percentage of sugar at new mixture, percentage of sugar in the new mixture, mixture कितना है। अब देखो यहाँ पे मैं अगर शुगर की बात कर रहा हूँ तो ये 6 आ जाएगा, अगर मैं मिक्सचर की बात कर रहा हूँ तो ये कितना आ जाएगा आपका 18 आ जाएगा। और percentage की बात अगर मैं करूँ तो six upon eighteen into hundred, that means ये वन अपॉन थ्री आएगा। एंड वन अपॉन थ्री का सभी लोग वैल्यू जानते हैं कि thirty three point three four जो percentage आपका जो है रहेगा, इसका आंसर आ जाएगा। I think very very simple, but आपको बस समझना है कि चेंज क्या हो रहा है और percentage निकालने के लिए आपको किन चीज़ों को यहाँ पे कंपेयर करने की जरूरत है। चलिए आगे बढ़ते, आगे बढ़ते हैं कुछ इसी टाइप के क्वेश्चन के साथ। आज का लेक्चर जो है वैसे काफ़ी इजी होने वाला है। सो फटाफट जो है इन क्वेश्चनों को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं कि ए मिक्सचर में 10 केजी टोटल है, a mixture of 10 KG of A and B containing 20 percentage of B. अब 10 का 20% कितना होता है, 2 केजी होता है, और ये आपका आ गया 8 KG. So how much A add that B become 10%, मतलब अब बी जो है आपका 10 परसेंटेज है, और ए कितना रहेगा वो आपका 90% रहेगा, 90% रहेगा। ये इनका करंट percentage है, ये इनका करंट percentage है। सो करंट वैल्यू कितनी होनी चाहिए, इसमें मैं कितना यहाँ पर बी ऐड करूं कि बी कितना ऐड करूं कि यहाँ पर आपका 10% बन जाए। तो इसमें अब ध्यान रखने वाली बात ये हम लोगों ने मिक्सचर एलिगेशन में किया, ध्यान रखने वाली बात ये कि 8 जो है आपका, 8 जो है वो ए का पार्ट है और इसमें कहीं पर भी ऐसा नहीं कहा गया okay how much will A add, A add कहा गया, so what, uh, that B become 10%। Okay, तो इसमें ये चीज़ आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि यहाँ पर ए को ऐड किया गया है, बी को ऐड नहीं किया गया, ए को ऐड किया गया। सो, कितना ए ऐड करूँ कि मैं बी जो है वो 10% बन जाए। तो ध्यान रखना है कि यहाँ पे ए को ऐड किया गया, बी जो है एज इट इज है, तो बी आपका 2 के जी ही रहेगा, क्योंकि देखो यहाँ पर मैं बी को निकालने या ऐड करने की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं जस्ट ए को ऐड करने की बात कर रहा हूँ। सो बी जो है वो 2 का 2 के जी ही रहेगा, वो पहले भी उतना ही था, ओरिजिनल में भी उतना ही था और करंट में भी ये उतना ही है। जो चीज़ चेंज हुई है वो आपका ए है। सो अब मैं बोलूँगा कि सर देखो 2 के जी का वैल्यू यहाँ पर 10% है, 2 के जी का वैल्यू कितना है, 10% है। तो कितने केजी का वैल्यू 90% होगा? आई थिंक ये बड़ा सिंपल हो जाएगा। अब 90% की जो वैल्यू है वो आई थिंक आपको 18 मिल जाएगी, 18 केजी हो जाएगी। तो यहाँ पर जो वैल्यू वो 18 केजी आएगा। अब मैं यहाँ पर डिफरेंस की बात करूँ कि कितना आपने प्लस किया, तो पहले 8 था, अब 18 हो गया। तो डिफरेंस अब आपको क्लियर कट दिख रहा है कि सर 10 केजी जो है इसमें एक्स्ट्रा ऐड किया गया। कितना KG? 10 KG, option number D जो है इसमें एक्स्ट्रा ऐड किया गया। सो कॉन्सेप्ट इसमें क्या है एक्चुअली कि जो चीज़ चेंज नहीं होती, जो चीज़ कांस्टेंट रहती है, आप उसको वैसे का वैसे ही मेंशन करते हो, वैसे का वैसे ही मेंशन करते हो और फिर उसको percentage से कंपेयर करते हो। ठीक है, आई थिंक ये भी क्वेश्चन समझा रहेगा आपको। आगे बढ़ते थर्ड क्वेश्चन की तरफ। अब थर्ड क्वेश्चन में गिवन डेटा आपको क्या क्या दिया है जरा देखते हैं कि there is 25% alcohol in 40 litre. 40 litre में अगर मैं 25% अल्कोहल की बात करूँ तो 75% जो रहेगा वो आपका वाटर रहेगा। सो अल्कोहल हो गया, वाटर हो गया। अब इसका 25% कितना होता है, 10 होता है और 30 होता है। अब देखो जिन बच्चों को थोड़ा सा नहीं समझ में आ रहा है या थोड़ा सा डिफिकल्ट लग रहा है तो बस इतना कि 25% ऑफ 40 तो 10 मिल जाएगा, बाकी का जो रिमेनिंग रहेगा वो 30 रहेगा। अब इसमें सिंपल सा क्वेश्चन कि मैं इसमें कितना अल्कोहल मिलाऊं so that, uh, to be reduce by 20%, ठीक है ना। मैं इसमें कितना अल्कोहल मिलाऊं will reduce to be 20%। Okay, how much alcohol will reduce, sorry मिलाना नहीं है मुझे, रेड्यूस करना है। कितना अल्कोहल मैं इसमें रेड्यूस करूं कि अब जो अल्कोहल का percentage है वो सिर्फ 20% रहे और बाकी का जो percentage रहेगा वो वाटर का रहेगा। अब देखो मैं यहाँ पे एडिशन की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ सब्ट्रैक्शन की, क्योंकि यहाँ पर आपको रेड्यूस करने की बात की गई है। सो अभी वही बात है कि जो चीज़ कांस्टेंट है, मतलब वाटर को हाथ ही नहीं लगाया गया तो वाटर आपका उतना ही रहेगा, वाटर जो रहेगा वो 30 लीटर ही रहेगा, बट इसमें से मैंने कुछ माइनस कर दिया और ये कितना है एक्चुअली मुझे वो नहीं पता। बट अब आप सीधा कंपैरिजन कर सकते हो कि सर अभी जो percentage है वाटर का वो है 80% और अभी जो है वाटर का लीटर है वो 30 ही लीटर है। सो 30 लीटर की वैल्यू अगर 80 percentage है, सो 20 percentage की वैल्यू जो है वो आपकी कितनी आ जाएगी। I think अगर आप इसको सॉल्व करोगे वन ज़ा फोर ज़ा और फोर को मल्टी डिवाइड करो तो 7.5 आपको मिलेगा, यानी कि ये आ जाएगा आपका 7.5। तो पहले ये 10 लीटर था, अब ये 7.5 आ गया, तो क्लियर कट यहाँ पे दिख रहा है कि 2.5 लीटर का यहाँ पर जो है डिक्रीमेंट रिड्यूस किया गया इसमें से। और एक ऐसे समझा कि कॉन्सेप्ट बड़ा सिंपल है कि जो चीज़ चेंज नहीं होती है, जो चीज़ कांस्टेंट होती है, आप उसको वैसे का वैसे ही लिखकर जो है कंपेयर करते हो और बाकी के जो, जो चेंजेस हो रहा है वो आप उसका वैल्यू जो है यहाँ पे इक्वेशन के थ्रू जो है ढूँढने की कोशिश करते हो। I think concept एकदम क्लियर हो गया रहेगा। तो I think इसके आगे के जो क्वेश्चन है वो हम लोग जरा फटाफट कोशिश, अ, खत्म करते हैं कि 3 लीटर ऑफ वाटर जो है तो थोड़े से डिफरेंट है। 3 लीटर ऑफ वाटर जो है 15 लीटर के मिक्सचर में ऐड किया गया of a 20 percentage solution of alcohol in water. तो इसमें मतलब क्या है कि 15 लीटर में आपका 20% जो है वो आपका अल्कोहल है। 20% मतलब 3, तो बाकी का बचा हुआ वाटर रहेगा। इसमें 3 लीटर मैंने वाटर ऐड कर दिया, मतलब वाटर कितना हो गया, 15 हो गया। तो strength of the alcohol is now, तो स्ट्रेंथ ऑफ अल्कोहल अभी भी 3 है, बट अल्कोहल का कंपैरिजन अब मिक्सचर के थ्रू किया गया कि मिक-, अ, क्योंकि स्ट्रेंथ की बात की गई तो अब अल्कोहल मिक्सचर के अंदर कितना है वो पूछा गया है। सो अल्कोहल जो है मिक्सचर के अंदर कितना है वो पूछा जा रहा है। तो ये 1 ज़ा और 6 ज़ा और 1 अपॉन सिक्स I think कितना होता है, I think ये बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि अब आपने percentage के कुछ डेटा जो है अच्छे से लिख भी लिए होंगे। बट ये अब ये थोड़ा सा अलग था, यहाँ पर कांस्टेंट चीज़ें नहीं मेंशन थी। और एक लास्ट क्वेश्चन अगर मैं आज के लिए लूँ, आज के टॉपिक का जो है लास्ट क्वेश्चन लूँ, सो 20 लीटर ऑफ मिक्सचर में 20% अल्कोहल है। अल्कोहल जो है कितना 20% है, जो कि तो कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा, बचा हुआ जो है रहेगा 16 रहेगा, एंड रेस्ट ऑफ वाटर। अगर 4 लीटर में इसमें से वाटर, अ, 4 लीटर ऑफ वाटर भी मिक्स्ड इन इट, मतलब 4 लीटर ऑफ वाटर अगर मैं यहाँ से मिक्स कर रहा हूँ तो percentage of alcohol in the new mixture will become, मतलब ये एक टाइप हो गया। अब आप ये समझ गए रहोगे बहुत अच्छी तरीके से कि क्वेश्चन को एग्जाम में कितना जल्दी निकालना होता है। ये करके यहाँ पर कंपैरिजन किसको पूछ, किसका दिया जाता है और किसका पूछा जाता है। सो I think ये भी, आ, बड़ा सिंपल आया, वन बाय सिक्स यानी कि sixteen two by three percentage हो जाएगा, ठीक है। सो आज के टॉपिक जो है बड़ा सिंपल सा था, बस आपको इस बात का ध्यान रखना था कि कंपैरिजन किसको किससे करना है, कितना बढ़ रहा है वो। I think बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं थे, कॉन्सेप्ट इसका बड़ा सिंपल था। और ये जो कॉन्सेप्ट है थोड़ा सा आप शायद मिक्सचर एंड एलिगेशन के टाइप नंबर 8 में थोड़ा सा इसका डेप्थ देख सकते हो, ठीक है। सो आज का लेक्चर जो है मैं यहाँ पे फिनिश करता हूँ, आज का लेक्चर जो है मैं यहाँ पे फिनिश करता हूँ। नेक्स्ट लेक्चर में जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए सभी को take care and bye bye.
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.